आ जाओ प्यारे बच्चों, आज मैं तुम्हें हीरा मोती की कहानी सुनाती हूँ। एक हीरा था और एक मोती, दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। हीरा मोती दोनों पेड़ थे। एक बरगद का पेड़ था और दूसरा पीपल का पेड़ था। दोनों में बहुत अच्छी दोस्ती थी। दोनों को उगे हुए, बड़े हुए, साथ साथ दोनों बड़े हुए थे, साथ साथ जिए थे वो लोग, साथ साथ बातें करते थे, सांस लेते थे। बहुत पुराने पेड़ थे और बहुत दोस्ती थी। एक बीमार पड़ता तो दूसरा उसका ख्याल रखता। एक बार क्या हुआ, गांव में गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लगाया। उसके चलते वहाँ पर सड़क का निर्माण करना था। गांव वालों को भी सड़क की ज़रूरत होती है ना, शहर जाने में बैलगाड़ी से जाते हैं या व्हीकल से जाते हैं तो बहुत धूल उड़ती है। तो गवर्नमेंट ने उस गांव को सड़क देने का प्लान बनाया। सड़क का नक्शा पास हुआ। जब सड़क का नक्शा पास हो रहा था तो इंजीनियर सड़क नाप रहे थे। तो जब सड़क नापी उन्होंने तो उसके नापने में मोती आ गया। यानी कि उन लोगों ने तय किया, डिसाइड किया कि इस मोती को हमें काटना पड़ेगा। अब जब हीरा को ये बात पता चली तो हीरा बहुत दुखी हुआ, बहुत रोने लगा। और मोती तो बहुत दुखी था ही। हीरा मोती दोनों बहुत रोने लगे। मोती की जो टहनियाँ थीं वो हीरा की टहनियों से लिपट गईं और दोनों एक दूसरे से मिलकर बहुत रोने लगे। तीन दिन निकल गए, दोनों बहुत उदास थे। उन दोनों ने ना पानी पिया, ना हवा हवा ली, कुछ नहीं किया उन लोगों ने। तीन दिन बाद गवर्नमेंट के पूरी टीम आई वहाँ पर। उन लोगों ने नापा तोली करी और वो टीम जो आई थी ना, बहुत बड़े बड़े औजार लेकर आई थी। उसमें आरी थी, बहुत सारी चीज़ें थी जिससे वो मोती को काट सकें। हीरा अंदर ही अंदर बहुत दुखी हो रहा था। वो बराबर भगवान से प्रार्थना कर रहा था कि भगवान जी मेरे मोती को बचा लो, मेरे मोती को बचा लो। फिर क्या हुआ कि वो आरी से उसको काटने आ गए, लेकिन जैसे ही वो मोती को काटने आए, मोती जोर जोर से रोने लगा और हीरा उससे ज़्यादा जोर से रोने लगा और वो लोग बहुत घबरा गए।
और कहते हैं ना बच्चों, जब कोई सच्चे मन से प्रार्थना करता है ना तो भगवान जी तक ज़रूर पहुंचती है और भगवान जी उस बात को ज़रूर मानते हैं। हीरा ने हाथ जोड़ के प्रार्थना की कि मेरे मोती को मत काटो भैया, देखो हम लोग कितना ऑक्सीजन देते हैं, कितनी छाया देते हैं सबको, हमने तुम लोगों का क्या बिगाड़ा है और तुम लोग हमें क्यों काट रहे हो, हमें मत काटो। हीरा बहुत रोया, बहुत गिड़गिड़ाया। जब हीरा रो रहा था ना, तो भगवान जी जो पेड़ काट रहे थे उनके मन में दया भर रहे थे कि हाँ, पेड़ को नहीं काटना चाहिए, है ना। पेड़ हमको बहुत सारी चीज़ें देते हैं, फल देते हैं, छाँव देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं, जिससे हम जिंदा रहते हैं और अपनी जड़ों से पृथ्वी को पकड़ के रखते हैं, तो उससे पृथ्वी मजबूत रहती है, जो बाढ़ को आने नहीं देती है। और पेड़ के बहुत सारे लाभ हैं। हमको फर्नीचर मिलता है पेड़ से, हमको कागज़ मिलता है पेड़ से, बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। तो जब हाँ तो जब उन लोगों के पास भगवान जी ने उनके दिल में वो संदेश भेजा और उधर गवर्नमेंट का ऑर्डर आया कि नहीं, हमें पेड़ काटने की ज़रूरत नहीं है, हम रास्ते को थोड़ा घुमा के निकाल सकते हैं, क्योंकि हरा भरा पेड़ काटना बहुत पाप का काम है, उसको नहीं काटना चाहिए। हम्म? तो सबके दिमाग में भगवान जी ने वही मैसेज भेज दिया। उन लोगों ने तय किया कि अब हम मोती को नहीं काटेंगे, उन दोनों को वैसा ही रहने देंगे और हम रास्ते को थोड़ा घुमा के निकाल लेंगे। हीरा मोती दोनों बहुत खुश हुए, दोनों एक दूसरे के गले लग गए, दोनों की टहनियाँ एक दूसरे से चिपक के खुशी के आंसू बहाने लगी। बच्चों, हमें पेड़ों को, हरियाली को बिल्कुल नहीं काटना चाहिए और अपने जीवन में ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ों को लगाना चाहिए। पेड़ लगाने से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। आप कभी भी जब आपका जन्मदिन हो तब आप एक पेड़ ज़रूर लगाना। घर में भी आपको फुलवारी लगानी चाहिए और बाहर भी लगानी चाहिए, ताकि और बहुत सारे लोगों को छाँव मिल सके, फल मिल सके। ठीक है बच्चों, आज से हम लोग वादा करते हैं कि हम अपने जन्मदिन पर ज़रूर एक पेड़ लगाया करेंगे। ठीक है? बच्चों, मेरी कहानी और मेरी कविताएँ अगर आप लोग को अच्छी लगती हैं तो आके सुना करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। ठीक है? चलो हम फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।